चलिए आज हम आपको फ़ैन installation करने का फुल प्रोसेस दिखाते हैं और आप कितना पैसा ले सकते हैं एक फ़ैन को installation करने का, वह भी हम आपको प्रोसेस समझाते हैं। अलग-अलग मेहनत होती है अलग-अलग फ़ैन को installation करने में, तो उस हिसाब से हम आपको प्राइस रेंज भी बताने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मस्जिद है, मस्जिद के अंदर आपको पता है लंबी लंबी डंडियाँ होती है, ठीक है, और बहुत सारे फैंस होते हैं और बहुत ही हाइट होती है, तो उस हिसाब से आपको मैं बताऊँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले हमने 25 से 25 आराम से फ़ैन यहाँ पे installation होंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक बॉक्स के पैकेट में चार फ़ैन आते हैं, ये देख सकते हैं चार फ़ैन एक बॉक्स के पैकेट में आते हैं। ये आपको समझना है, अगर आप ज़्यादा फ़ैन मंगा रहे हो ना तो इस तरह के पैकेट में ही मंगवाएं। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चारों फ़ैन को मैंने बाहर निकाल दिया, चार पंखड़ियाँ हैं। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, इसकी सबसे पहले unboxing दिखाने वाला हूँ, क्या-क्या इसके अंदर आपको देखने को मिलता है। इसकी रस्सियों को काट दीजिए। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, बॉक्स को ओपन करेंगे। उषा कंपनी का फ़ैन है, बहुत ही अच्छा फ़ैन है, हाई स्पीड वाला है, ठीक है। और इस फ़ैन की प्राइस बाईस सौ पच्चीस सौ रुपये के अप्रोक्स आती है। और यहाँ पे देख सकते हैं इसके साथ में एक डंडी आती है और दो बॉक्स आते हैं, जो कि कप वाले बॉक्स है, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला स्क्रू के साथ में। ओके, अब यहाँ पे हम डंडी को खोल के दिखाते हैं कैसी होती है ये डंडी। ये बहुत ही छोटी सी डंडी होती है, मस्जिद में तो बिल्कुल भी काम नहीं आएंगी। कुछ स्क्रू आते हैं और ये होती है फ़ैन मोटर। ओके, और एक वारंटी कार्ड आता है इसके साथ में। ओके, तो ये टेपिंग वगैरह करके इसको फिक्स किया जाता है यहाँ पे। और अब इस फ़ैन को ओपन करके इसका लुक दिखाते हैं, डिज़ाइन दिखाते हैं कैसा है। और बहुत ही अच्छा फ़ैन है, बाईस सौ पच्चीस सौ रुपये में और क्या लेना चाहोगे गाइस। ये इंडक्शन फ़ैन है और बहुत ही कूल डिज़ाइन के साथ में आता है। तो ये है इसकी फ़ैन मोटर, बहुत ही अच्छी खासी फ़ैन मोटर है। और यहाँ पे अब हम इसकी फ़ैन की पंखड़ियों को खोलेंगे, पंखड़ियाँ किस तरह से फिटिंग है तो देख सकते हैं बॉक्स बड़ा ही आसानी से खुल जाता है। और ये पंखड़ियाँ जो है बहुत ही शानदार तरीके से पैकेजिंग होकर आई है, बहुत ही मस्त पैकेजिंग है गाइस, कोई भी नुकसान नहीं होता है इस पंखड़ियों को। ओके, कोई कोई फ़ैन में तो खुला हुआ आता है, लेकिन इसमें पैकेजिंग बढ़िया है। तो ये कुछ मटेरियल्स होते हैं एक फ़ैन के अंदर, जो कि आप एक फ़ैन के अंदर installation करने वाले हो। ओके, तो अब यहाँ पे जितने भी फ़ैन है सबको खोल दिया है मैंने, और सभी मोटरों को एक एक करके घुमा कर घुमा कर के चेक कर लीजिए कि भाई आसानी से घूम तो रहे हैं, आसानी से नहीं घूमेंगे तो दिक्कत है मतलब फ़ैन में। तो पंखड़ियाँ सब खोल करके साइड में कर दिया। अब installation करने का प्रोसेस दिखाते हैं। सबसे पहले आपको पंखड़ियाँ फिट करनी होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई इसमें कौन सी बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। आप पंखड़ियाँ फिट सही से नहीं करते हो तभी तो वो फ़ैन क्या है हिलने ढुलने लग जाता है, मतलब चलाने के बाद वो इस तरह से हिलने डुलने लग जाता है, जो कि बहुत ही गलत बात है। तो इलेक्ट्रिशियन को मैं यही समझाना चाहता हूँ कि आप अच्छे से फिटिंग करना सीख जाएं। तो देख सकते हैं कैसे। तो सबसे पहले हम इस फ़ैन को ऊपर करेंगे मोटर को, ताकि हम आसानी से इसे कस सकें। ओके, तो अब आपको क्या करना है, पंखड़ी हाथ में लेनी है। पंखड़ी आसानी से फिट हो जाती है, बट इसके अंदर थोड़ी सी टेक्निकल नॉलेज होनी चाहिए। ओके, तो आप देख सकते हैं कैसे यहाँ पे देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, पंखड़ी को यहाँ पे रख करके इसको पीछे से पकड़ना है। जी हाँ दोस्तों, पंखड़ी को आगे से नहीं पकड़ना है। जब आप स्क्रू टाइट कर रहे होते हैं ना, उस समय आगे से नहीं पकड़ना है गाइस, ये आपको हंड्रेड परसेंट ध्यान रखना है। अभी मैंने अच्छे से टाइट नहीं किया है, ठीक है, धीरे धीरे हम टाइट करेंगे थोड़ा थोड़ा करके, ठीक है। तो अब यहाँ पे दूसरी पंखड़ियाँ भी फिट करेंगे, तो इसे भी आगे करके, मतलब इसको पुशिंग करके आप फैन की पंखड़ी को फिट करें। अगर एक पंखड़ी को आप पुश करके फिट कर रहे हो और एक पंखड़ी को अंदर दबा के फिक्स कर रहे हो तो फैन की जो है वो बैलेंस आउट हो जाता है और फैन हिलने डुलने लग जाता है। तो कोशिश करें कि तीनों फैन की पंखड़ियाँ या तो बाहर की तरफ धक्का लगाए लगा करके कसें या फिर पंखड़ी को अंदर दबा करके तीनों पंखड़ियों को एक साथ अंदर दबा के कसें। इसलिए मैंने कहा कि आप पहले ढीला फ़ैन कसें और पीछे से फ़ैन की पंखड़ियों को पकड़ें। आगे से पकड़ के आप अगर टाइट करोगे तो फ़ैन की पंखड़ियाँ मुड़ जाएगी। तो ये बेसिक नॉलेज थी, ये नॉलेज आपको ज़रूरी है सीखना, तभी आप फ़ैन अच्छे से फिट कर पाओगे, ठीक है। तो ये देख सकते हैं सभी फ़ैन को हमने बना लिया है। अब हम installation प्रोसेस चेक करते हैं कैसे लगाते हैं। तो आप देख सकते हैं मस्जिद है, मस्जिद में हाइट कितनी होती है, बहुत ज़्यादा होती है, और फंकड़ी के फ़ैन लगाने का जो प्रोसेस होता है बहुत ही हैवी होता है। तो इसको लगाने के चार्ज जो है ना, डेढ़ सौ या दो सौ रुपये आप ले सकते हो, क्योंकि हाइट पे आप फ़ैन लगा रहे हो तो रिस्क है, बहुत दिक्कत भी है, बहुत टाइम लगने वाला है, ठीक है। तो आपको फिट करने से पहले आपको क्या करना है, डंडी वगैरह को साफ़ वगैरह कर ले सब कुछ अच्छे अच्छे तरीके से। अगर आप न्यू डंडी लगा रहे हो उसी समय तो कोई साफ़ करने की आवश्यकता है नहीं। सबसे पहले आपको क्या करना है, बॉक्स फिट करना है। तो बॉक्स, यहाँ बॉक्स के अंदर से वायर निकालें और ऊपर वाला जो बॉक्स है वह सबसे पहले डालना है। अगर उल्टा डाल दोगे ना तो आप फ़ैन अजीब सा नज़र आएगा। तो ऊपर वाला बॉक्स है सबसे पहले आपको फिट करना है, ऊपर तक आपको जाके इस तरीके से टाइट कर देना है। अगर स्क्रू वाला बॉक्स है तो अच्छी बात है, स्क्रू वाला बॉक्स नहीं है तो आप ऊपर सरका दे, बस हो गया काम। अब यहाँ पे देख सकते हैं दूसरा बॉक्स जो फ़ैन की वायरिंग को छिपाता है वह नीचे नीचे खिसक के लगाना पड़ता है, तो इसको अभी ऊपर रोके रख देंगे। ओके, अब यहाँ पे मैं आपको सिखाऊंगा फ़ैन किस तरह से installation किया जाता है। इसको लगाने से पहले वायरिंग बताएंगे आपको। तो फ़ैन की पंखड़ियाँ आराम से पकड़िए इस तरीके से और बिल्कुल मुड़नी नहीं चाहिए। मुड़ते ही फ़ैन डगमग करने लग जाएगा, हिलने डुलने लग जाएगा, दिक्कत बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं अब इस फ़ैन को हम फिट करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपके आंखों के सामने ये वायर जो आपको नज़र आ रहे हैं इसको फिट करना है। तो बहुत दिक्कत है इस वायर को फिट करने में, तो मैं आपको सिखाता हूँ। देखो ये फ़ैन का जो वायर आता है ना, ये वायर यहाँ इस डंडी में फिट नहीं हो पाता है, क्योंकि ये डंडी अलग है ना, तो इसमें फिट नहीं हो पाता। ये देख सकते हैं आपकी आंखों के सामने फिट नहीं हो रहा है ना। तो आपको क्या करना है इसको ऊपर लाने के लिए, तो आपको वायर को छील लेना है स्विच बंद करके, ठीक है। और आप ये जो कट लगा हुआ है ना पाइप में, इस तरीके से अंदर डाल के बस ऊपर खींचिए, हो गया फाइनल। तो इस तरीके से बिल्कुल तार ख़राब भी नहीं होगा, छिलेगा भी नहीं और आसानी से ऊपर वाले होल के अंदर वायर आ जाएगा। तो दोनों वायर का प्रोसेस कुछ यही होगा और दोनों वायर आसानी से आप यहाँ से ऊपर डाल सकते हैं और फिर इसके बाद फ़ैन लगाने का प्रोसेस अपनाना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं दोनों वायरों को आसानी से मैंने फिट कर दिया है ऊपर की तरफ। तो ये तरीका होता है भाई फ़ैन फिट करने का अच्छा वाला, ठीक है। तो दोनों वायर आ गए। अब आपको क्या करना है, फ़ैन को इंस्टॉल करना है। तो देखो यहाँ पे डंडी है और पंखड़ियाँ कहीं पे टच नहीं होनी चाहिए, टच होते ही आपको पता है क्या होगा दिक्कत। तो अब आप देख सकते हैं इस डंडी के अंदर मैंने जैसे ही फ़ैन को फंसाया तो देख सकते हैं बहुत ज़्यादा टाइट फील हो रहा है। ये देख सकते हैं इस तरह से मुझे फंसाना पड़ रहा है। इस वजह से मैंने शुरू के अंदर आपको वीडियो में दिखाया था कि स्क्रू ड्राइवर निकालने के बाद मैंने स्क्रू को लगाया तो दिक्कत नहीं हुई, गिरा नहीं फ़ैन। इस वजह से नहीं गिरा क्योंकि फ़ैन अटक रहा था इस डंडी के अंदर। पूरे फ़ैन इसी तरीके से ही अटक रहे थे ज़्यादा से ज़्यादा। ओके, तो अब आप देख सकते हैं ये सब कुछ काम फाइनल हो चुका है और इसके जो दोनों तार हैं उनको भी फिट करना पड़ता है। तो स्क्रू वगैरह सब कुछ अच्छे तरीके से टाइट करना बहुत ज़रूरी है और स्क्रू के अंदर आपको खील लगाना, जो इसके साथ में तार आता है वह लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ओके, तो अब वायरिंग हम अच्छे तरीके से इसकी फिटिंग कर देंगे और अब इसका कप हम धीरे-धीरे करके नीचे कर देंगे। वायरिंग दिखाना कोई इतना ज़रूरी नहीं है, वैसे नॉर्मल है, न्यूट्रल फेज जोड़ दो बस फाइनल है, इतना ही काम होता है, ठीक है। तो अब इसका बॉक्स नीचे कर देंगे, कस देंगे, ऊपर वाला बॉक्स फाइनल है। तो ये देख सकते हैं फ़ैन कुछ इस तरीके से इंस्टॉल हो गया है। अब नीचे से आप देखेंगे तो सभी फ़ैन चल रहे हैं, एक भी फ़ैन हिल डुल नहीं रहा है। आपकी आंखों के सामने आप खुद देख सकते हैं एक भी फ़ैन हिल डुल नहीं रहा है। तो ये होता है प्रोफेशनल तरीका और परफेक्ट वर्क करने का तरीका। ओके, तो इसे फिटिंग करने का आपको पता है सौ से डेढ़ सौ रुपये, डेढ़ सौ से दो सौ ले सकते हो आप अगर इतनी हाइट है तो। तो ये भाई पूरी मस्जिद का हमने फ़ैन को installation कर दिया है और यहाँ पे बहुत सारी ट्यूबलाइट्स वगैरह, इन सभी की मैंने वीडियो तो नहीं बनाई है, बट यहाँ पे फ़ैन का छोटा-मोटा वीडियो बना दिया। बहुत ज़्यादा अर्जेंट वर्क था इसलिए यहाँ पे कुछ दिखाने का मौका नहीं मिला। वैसे मैंने रील्स वगैरह बनाई है बहुत सारी, जाके आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से जानकारी आपको चाहिए तो हमसे जुड़े रहें, हमसे संपर्क में रहें ताकि और आगे वीडियो हम आपके लिए।